Hello all, welcome to Law School. अब आज के इस लेक्चर में हम करेंगे अबेटमेंट की पनिशमेंट्स, जो कि आपके सेक्शन 109 से लेके 120 सेक्शन तक कवर्ड हैं ऑफ आईपीसी। हमने अबेटमेंट की जो मीनिंग है या इसका स्कोप है, इसके जो इंग्रेडिएंट्स हैं, उसकी अलग से वीडियो बनाई है, आप वो चेक कर लीजिए। उसमें हमने 107 और 108 सेक्शन कवर करा है और आज हम करेंगे all its punishment under IPC. तो लेट्स स्टार्ट। जो सेक्शन 109 से कहते हैं 120 तक आपका है ये पनिशमेंट का। और क्या कहते हैं ये sections? The extent of liability of an abettor. Abettor कहाँ डिफाइंड है? सेक्शन 108 में। और अबेटर कौन होता है? जो अबेटमेंट करवाता है, जो अबेटिंग करता है, ठीक है। The one who abet is known as abettor is mainly dependent on the following four factors. अब आपको फिर से थोड़ा सा मैं रिवीजन या रिकैप दे देती हूँ। अबेटमेंट क्या होती है? जब कोई पर्सन कोई दूसरे पर्सन को इंस्टिगेट करे, मतलब उकसाए, ठीक है, इनकरेज करे, या कोई कॉन्स्पिरेसी करे, या कोई हेल्प ऐसी कर दे जिससे दूसरा पर्सन कोई क्राइम कमिट कर दे, ठीक है, तब हम कहते हैं कि उस पर्सन ने अबेटमेंट टू क्राइम करी है। उसने क्योंकि दूसरे पर्सन को क्या करा है, उसको उकसाया है वो क्राइम करने के लिए, और जो ऐसा करता है उसे हम अबेटर कहते हैं, और जो जिसने क्राइम कर दिया उसको हम प्रिंसिपल ऑफेंडर बोल देते हैं, ठीक है। चलो, which act he had abetted, कहते हैं चार चीजों के ऊपर डिपेंडेंट होती है इनकी पनिशमेंट। लाइबिलिटी क्या होता है? पनिशमेंट होती है। Which act he had abetted, उसने कौन सा ऐसा एक्ट है, कौन सा ऐसा क्रिमिनल एक्ट है जो अबेट कर दिया है, वो देखेंगे। विद what intention देखेंगे, उसकी डिग्री ऑफ इंटेंशन देखेंगे। Which act was committed, with what intention the act was committed. अब आपको फिर से थोड़ी सी रिवीजन, जिस जो अबेटमेंट होती है ना, इसमें जो है मेन एक्टस रियस नहीं होता, सिर्फ मेंस रिया देखा जाता है, बिकॉज इंटेंशन। अब देखो, ए सी को मारना चाहता है, ए ने बी को उकसाया और बोला बी ये वो जो भी इंकरेज करा, और बी को बोला कि तू सी को मारा, और बी सी को मारने चला जाता है। अब इसमें दिमाग किसका था? इसका, तो मेंस रिया इसका हो गया, और एक्ट किसने करा? इसने, तो एक्टस रियस बी का हो गया। तो बेसिकली इंटेंशन, इंटेंशन की तो बात करी गई है, बिकॉज अबेटमेंट में intention, mens rea plays the main role, right. Now Section 109, punishment of abetment if the act abetted is committed in consequences and where no express provision is made for its punishment. जो हमारा सेक्शन 109 है वो उसकी बात करता है जब अबेटमेंट हो जाती है, if act abetted is committed, ठीक है, और उसकी कोई प्रोविजन नहीं दी गई तो ये वाला सेक्शन जो है लग जाता है, ठीक है। क्या कहता है ये section? This section states that if there is no separate punishment of abetment provided in the IPC as such, then this offence is punishable under this section with some punishment as provided for the original offence. ये भी एक पॉइंट है, ये सेक्शन वहाँ लग जाएगा जिस जहाँ पे आपके अबेटमेंट की स्पेसिफिक पनिशमेंट नहीं दी गई, कि अगर कोई पर्सन अबेटमेंट करता है और उसकी आईपीसी में आपकी स्पेसिफिक पनिशमेंट नहीं दी गई है तो आपका सेक्शन 109 वहाँ पे लग जाएगा और उसमें क्या होगा, पर that offence is punishable with the same punishment as provided for the original offence. अब यहाँ पे क्या होगा, आपके अबेटमेंट की पनिशमेंट लगने की बजाय आपको उस ऑफेंस की ही पनिशमेंट लग जाएगी जो आपने ऑफेंस अबेट करा है। देखो अब आपके CLAT में क्वेश्चन आ गया, ठीक है, और ये पॉइंटर दिया हुआ आपके पैराग्राफ में, तो आपको वहीं के वहीं समझ जाना है कि ये अबेटमेंट का फर्स्ट पनिशमेंट का फर्स्ट सेक्शन या फर्स्ट रूल लग गया है, जहाँ कहीं पे भी सेक्शन में कहीं पे भी कहीं सेक्शन नहीं है जहाँ पे अबेटमेंट की एज सच पनिशमेंट नहीं, नहीं दी गई हुई, तहाँ तब वहाँ पे offence is punishable with the same punishment as provided for the original offence. ऐसा ही सेम पनिशमेंट दी जाएगी। अब ए ने, मतलब कोई ऐसा हो जो ए ने बी को क्राइम बोला करने के लिए और बी ने वो क्राइम कर दिया और बी की उस क्राइम की पनिशमेंट जो है, है दी हुई है, बट ए की वो अबेटमेंट की पनिशमेंट कहीं मेंशन नहीं है, ठीक है, तो फिर उस पर ये सेक्शन लग जाएगा, जो बी ने उस वक्त क्राइम करा है ए को भी अबेटमेंट की वही पनिशमेंट दी जाएगी, राइट। Now ये इलस्ट्रेशन देखो, आपको और इजी समझ लगेगा। A instigates B to give false evidence. B under the instigation of A commits an offense. Here A is guilty of abetting the offense and is liable for the same offense of B. अब यहाँ A को भी B वाली पनिशमेंट मिलेगी फॉल्स एविडेंस देने की, चाहे उसने अबेटिंग करी थी, ठीक है। A offers a bribe to B, a public servant, as a reward of showing some official favor to A. B accepts the bribe. A has abetted the offense and is liable for the offense. यहाँ पे आपका सेक्शन 161 ऑफ आईपीसी लग जाता है।
जब पब्लिक सर्वेंट अपनी सैलरी के अलावा कोई और रेम्यूनरेशन लेता है तब ये सेक्शन लगता है, ठीक है। तो इस, इसमें क्या बोला गया है, ए ने ब्राइब ऑफर की बी को, पब्लिक सर्वेंट को, और बी को तो जो पनिशमेंट मिलेगी मिलेगी, ए ने जो अबेटमेंट करी है उसको भी वही सेम ऑफेंस की पनिशमेंट मिल जाएगी, right. Now let us see the next. अब देखते हैं, हमने 109 कर लिया इजी, अब हम पढ़ते हैं 110th, राइट। ये क्या कहता है, punishment of abetment if person abetted does act with different intention from that of the abettor. अब देखो अबेटर ने कि, अभी जो जिसको काम पे लगाया था उसने कोई और एक्ट कर दिया जो अबेटर ने उसको बोला था, ठीक है। The person abetted does act with different intention, अलग इंटेंशन के साथ। अब इसकी इंटेंशन अबेटर की यहाँ पे हमने देखनी है कुछ और थी, बट जिसने क्राइम वो कर दिया, ऑफेंस कर दिया, उसकी टेंशन उस वक्त और थी। पहले इसका एग्जाम्पल देखो क्या कहता है, फिर हम इस पे चलते हैं। A instigated B to cause grievous injury to M, ठीक है। ए ने बी को बोला कि तुम एम की ग्रीवियस इंजरी कर दो, ठीक है, for preventing him from taking part in a racing competition. Now B, filled with deep anger, tries to kill him. In this process, inflict injury to M. Now A will be liable for the attempt to murder. देखो अब बी को गुस्से में, अब देखो इसकी इंटेंशन क्या थी, वो चाहता था एम की इतनी तुम ज्यादा ग्रीवियस हर्ट इंजरी कर दो, उसको ग्रीवियस हर्ट इतना दे दो कि वो रेसिंग कंपटीशन में पार्ट ना ले सके। तो इसकी यहाँ पे इंटेंशन कुछ और थी, और बी ने क्या करा, गुस्से में आके उसको इतना मार दिया, इतना मार दिया कि वो नियरली बचा, तो उस पर अटेम्प्ट टू मर्डर के चार्जेस लग गए। तो यहाँ पे ये सेक्शन कहता है बी पे तो लगे हैं, चाहे उसकी इंटेंशन उस वक्त कुछ और होगी थी, बट ए ने उसको इंस्टिगेट करा था, तो ए पे भी वही चार्जेस लगेंगे चाहे उसकी इंटेंशन कोई और थी, ठीक है। Now A will be liable for the attempt to murder, ठीक है। Punishment of abetment if person abetted does act with different intention from that of the abettor. Okay, understood? अब ये पढ़ते हैं, this section comes into play when the intention of an abettor and the person abetted does an act that has different intentions from each other. As per this, the abettor will be punished with the abetted offense irrespective of the intention. Right? Now next, section 111, liability of the abettor when act when one act abetted and different act done. अब देखो हमने यहाँ पे अबेटर की लायबिलिटी चेक करनी है जब एक एक्ट उसने अबेट करा था और दूसरा एक्ट हो जाता है। पहले हमने क्या पढ़ा था, देखो इसमें मेन आपके क्या याद करना है, यहाँ पे डिफरेंट इंटेंशंस था और इसमें क्या है, जो एक्ट अबेट करा था और कोई और एक्ट हो जाता है, ठीक है। ए एक्ट बोला था, बी एक्ट हो गया, ठीक है। अब पहले इसकी फिर से इलस्ट्रेशन देखो आप। A instigated child to put poison into the food of Z and give him the poison for that purpose. The child in the consequence of the instigation by mistake, उसने गलती से जो था Z, Y के खाने में डाल दिया, which was kept next to that of Z, which resulted in the death of Y. करनी थी Z की डेथ हो गई, Y की डेथ, ठीक है। Here A is liable in the same manner and the same extent as if they abetted the child to poison Y, because child is acting under the influence of abetment. जब आप किसी के इन्फ्लुएंस में बैट करते हो, आपसे कोई गलती हो जाती है, तो पर्सन ने आपको दूसरा एक्ट करने को बोला था और आपसे दूसरा एक्ट हो जाता है, फिर भी abettor will be held liable because उसने आपको पॉइंट करा था वो एक्ट करने के लिए, that is why, ठीक है। अब section 111 of the Indian Penal Code deals with the principle of probable consequence. Probability है, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो इसमें ये वाला जो है आपका डॉक्ट्रिन लग जाता है प्रोबेबल कॉन्सिक्वेंस का। According to this principle, if there is a difference between the intended act of the abettor and the actual act done, then the abettor will be liable for the actual one. The main precondition is that the actual act is probable consequence of the abetment. अब यहाँ पे कहते हैं आपको यही देखना है कि जो चीज हो गई है वो क्या प्रोबेबल प्रोबेबिलिटी थी। अब देखो आपको, आप कह दो आपने अपने बैटर को, अबेटमेंट के लिए बैटर ने कुछ काम करने को बोला और ऐसी उसने चीज कर दी जिसकी कोई प्रोबेबिलिटी थी ही नहीं कि वो हो सकती है, ठीक है, और वो, वो करके आ जाता है, तो इस केस में कोर्ट देखेगी कि वो तो कंडीशन बनती भी नहीं थी, ठीक है ना। तो कहते हैं प्री कंडीशन बस आपको क्या नोटिस करनी है कि क्या वहाँ पे ऐसी प्रोबेबिलिटी थी, ऐसी कंडीशन की कि ऐसा हो सकता था। जैसे इस केस में हमने देखा है वाई और जी साथ साथ बैठे थे, वाई का खाना भी साथ ही था, बच्चे को क्या पता उसने गलती से वाई के खाने में डाल दिया, तभी दैट इस केस में तभी, अ, जो आपका ए है वो लाइबल हुआ है। अगर मान लो वो था ही नहीं, उसका कहीं अंदर था और फिर कोई बंद पर्सन गलती कर देता है, तब उस केस में सिचुएशन डिफरेंट हो जाती है। तो प्री कंडीशन ही प्रोबेबल कॉन्सिक्वेंस दिखना चाहिए, राइट। देखो आपके CLAT के लिए ये सब इतनी you know deep knowledge नहीं ज़रूरी, बस आपको इस थोड़े से इसके कंटेक्स्ट को याद रखना है। पहला 109 क्या कहता है आपका सेक्शन कि क-, कहीं पे भी पनिशमेंट नहीं दी गई है तो जो ऑफेंस हुआ है वैसे अबेटमेंट की पनिशमेंट दे देंगे। नेक्स्ट सेक्शन आपकी डिफरेंट इंटेंशन की बात करता है कि आपने कोई काम किसी और इंटेंशन से बोला और पर्सन कोई और इंटेंशन से करके आ जाता है, ठीक है।
और दूसरा तीसरा ये वाला आ गया जब कोई और ही एक्ट हो जाता है, आपने एक्ट कोई और बोला था करने के लिए और डिफरेंट एक्ट हो जाता है, ठीक है। अब हम नेक्स्ट पर चलते हैं, क्या कहता है, abettor when liable to cumulative punishment for act abetted and for act done. The extension of section 111 is mentioned in section 112 of the IPC. As per this section, if the person committed more than one act in the influence of instigation, then the abettor will be liable for each and every offense. अब आपसे गलती से आपने जिसको बैटर ने अबेट करा है उससे एक से ज्यादा क्राइम हो जाता है, तब कोर्ट कहती है या कह लो आपका आईपीसी कह देता है कि आपको जो आपके अबेटेड पर्सन ने करे हैं crime, abettor will be liable for all offences which that person has committed, because वो उसके कहने पे ही वहां पे गया था, ठीक है ना। X instigated Y to commit rape, Y in the influence not only committed rape, अब एक्स ने तो वाई को सिर्फ रेप के लिए बोला था which is in itself, uh, offence, but उसके साथ साथ क्या कर देता है, उसको किल भी कर देता है। नाउ एक्स जिसने उसको इंस्टिगेट करा था will be liable for abetment to rape as well as for abetment to murder, ठीक है। ये तो होगा ही उसकी पनिशमेंट के लिए, इसको अबेटमेंट की पनिशमेंट मिल जाएगी। नाउ अब आप समझे ना, अब इस केस में क्या हुआ था, कोई एक्स्ट्रा ऑफेंस हो जाए तो उसके लिए भी abettor will be held liable. Now 113 section, liability of abettor when different effect from the intended effect occurs. अब कुछ और इफेक्ट हो गया जो सोचा था उससे अलग हो जाए तो क्या करना है। Intention and knowledge plays an important role in any criminal act. आपको भी पता है, हमने पढ़ा था, it is an essential of criminal act, criminal wrong, क्या मेंस रिया, ठीक है। माइंड की आपकी इंटेंशन होनी बहुत जरूरी होती है। If an act abetted with different intention causing different effect as a result, abettor will be liable of the effect caused on the ground that he knew that the act abetted was likely to cause such effect, although intention is different from the act caused, but one will be liable for the effect mere on the ground of knowledge. इसका आप एक बार एग्जाम्पल देखो, it is similar to section 1110 जहां डिफरेंट इंटेंशंस हो जाती हैं, तो it is similar to that only. A instigates B to cause grievous hurt to Z. B in consequence of instigation causes grievous hurt to Z. Z dies in consequence. Here if A knew that the grievous hurt abetted was likely to cause death, A is liable to punished with the punishment provided for murder. अब देखो, अभी A ने B को बोला था कि उसको ग्रीवियस हर्ट देना है बस, ठीक है, जी को। अब आप, अब आपको पता है कई बार किसी के बंदा कैसा होता है, किसी की कैसी ये होती है बॉडी की, you know physique and जो भी कह लो आप, अगर आप उसकी इसको इतना मार रहे हो सिर्फ हर्ट देने तक, क्या पता इन कॉन्सिक्वेंसेस की डेथ हो सकती है, ठीक है। तो इस केस में यही हुआ था, ठीक है। Z dies in consequence. Here if A knew that कि ग्रीवियस हर्ट कर रहा हूँ, अबेटमेंट उसकी कर रहा हूँ, वो डेथ भी कॉज हो सकती है, इसके करके A is liable to be punished with the punishment provided for murder. अब यहाँ देखो, यहाँ पे जो आपका ना दूसरे पर्सन अबेटेड पर्सन की, एक तो अबेटर की इंटेंशन आ गई और जिसको वो अबेटमेंट के लिए भेज रहा है उसको अबेटर को उसकी जो वो कर हो सकती है, जो नया एक्ट हो सकता है, इंटेंशन डिफरेंट हो सकती है, उसकी उसको प्रायर नॉलेज होती है। तो ये सेक्शन ये बात कर रहा है। और आपका जो 110 सेक्शन था उसमें हम ये कह रहे थे कि वहां पे जो देखो, अ, थोड़ा बैक जाके देखते हैं, हाँ, इस केस में डिफरेंट ही इंटेंशन हो जाती है जब पर्सन की, ठीक है, the abettor will be punished with the abetted offence irrespective of the intention. यहाँ पे अब उसकी कोई भी इंटेंशन वहां जाके हो गई जब आपने उसको इंस्टिगेट करके भेजा है, ठीक है, उसने उसको भेजा था कि वो रेसिंग में पार्ट ना ले सके, तुम उसको ग्रीवियस हर्ट दे दो, और उसको गुस्से में उसने इतना ग्रीवियस हर्ट दे दिया कि and he tries to kill him in deep anger. तो इस केस में अटेम्प्ट टू मर्डर के तभी चार्जेस लगे थे because intention different हो गई, बट इंस्टिगेट किसने करा था? ए ने करा था, ए ने उसको भेजा है, वो बंदे ने ऐसा कर दिया, तो आईपीसी कहती है that is not the other thing, A ने भेजा है, उसने वो एक्ट करा है, the A will be liable for the abetment. और यहाँ पे जो है आपका ये वाला सेक्शन जो है, हम्म, ये वाला सेक्शन है, यहाँ पे क्या कहते हैं, if an act abetted with different intention causing different act as a result, abettor will be liable of the effect cause. हमने यहाँ पे इफेक्ट कॉज को समझना है। डिफरेंट एक्ट बोला, डिफरेंट हो गया, because on the ground that he knew that the act abetted was likely to cause such effect. इसमें अबेटर की यहाँ पे प्रायर नॉलेज दिखती है कि अबेटर को पता था अगर वो जिसको भेज रहा है वो ये वाला एक्ट करेगा तो उससे ये चीज भी हो सकती है। तो here abettor had the prior knowledge, और पिछले सेक्शन में क्या था, अबेटर को प्रायर नॉलेज नहीं होती है उसमें, but still he is made liable, इसमें तो लायबल वो होगा ही, राइट। Now next, 104 section, uh, 114, abettor present when offence is committed. अब देखो बेसिकली जो आपकी अबेटमेंट है उसमें ये कहा जाता है कि मेंस रिया है बट एक्टस रिया नहीं है, क्योंकि जो बेटर होता है वो जो एक्ट होता है वो किसी और से करवाता है, ठीक है। अगर मान लो आपका जिसने आपको बोला कि चलो तुमने देखो सुनो भी तुमने सी को मारना है, ठीक है, मैं तुम्हें सारा कुछ दे रहा हूँ, पर उस टाइम पे ए भी वहाँ पहुँच जाता है, ए भी वहाँ पहुँच जाता है, तब क्या होता है, उसको भी वही फिर माना जाएगा अबेटमेंट नहीं हुई है, ऑफेंस ही हुआ है। क्यों हुआ है वहाँ पे? एक्चुअली आपने सेक्शन 34 पढ़ा हुआ है, नहीं पढ़ा तो मेरी वीडियो जाके देख लो, वहाँ पे आपका कॉमन इंटेंशन का सेक्शन 34 लग जाता है, ठीक है। कॉमन आपका इंटेंशन दिख गई, आपकी प्रेजेंस वहाँ पे प्रेजेंस होनी जरूरी होती है, और प्रेजेंस जब आप हो जाते हो फिर आप उसी ऑफेंस के लिए लायबल हो जाते हो, ठीक है। When the act or offence is being committed in consequence of the abetment for which he would be punishable, the law will presume that the abettor himself has committed such offence and act, and the abettor will be liable to be punished for the offence committed and not for the abetment of offence. जब आप वहां पे प्रेजेंट ही हो गए, आपने अपनी प्रेजेंस ही शो कर दी, मेंस रिया भी शो कर दिया, एक्टस रियस भी शो कर दिया, तो आपको अबेटमेंट के लिए हम क्यों लायबल ठहराएं? आईपीसी कह रही है क्यों? जब तब हम आपको क्राइम के लिए ही ऑफेंस में हम आपको मानेंगे, you will be the accused in that case and आपको उतनी ही पनिशमेंट मिलेगी जो आपने क्राइम ऑफेंस करा है, ठीक है। With those cases with the actual crime is committed in the presence of abettor, right? देखो वह आपको ये हम पनिशमेंट्स तो कराने, इसमें आपको और कंसेप्ट की क्लैरिटी होगी। अब ये बेटर है, आप किसी को इंस्टिगेट कर रहे हो वो क्राइम करने के लिए, क्यों कर रहे हो, उसके पीछे मेन मोटिव क्या है? क्योंकि वो खुद नहीं करना चाहते बट आप किसी से करवाना चाहते हो अपनी लाइबिलिटी को थोड़ी कम करके। बट इस केस में क्या होता है, आप अबेटर अबेटमेंट कर रहे हो, आपकी पनिशमेंट उसके अकॉर्डिंग मिलेगी, पर जब आप खुद ही प्रेजेंट हो गए, आपकी कॉमन इंटेंशन तो है ही है, आप वहां पे प्रेजेंस भी हो गए हो, आपकी प्रेजेंस भी दिख गई है, तो कोर्ट कहता है या कोड कहता है, आईपीसी कोड आपका कहता है कि you will be liable for that particular offence only, then not for the abetment, because you were present there at the time of the offence, right? Now next, terms of punishment provided in section 115, 116, 117, 118, 119 and 119 and 120. अब देखो इन सेक्शंस में हमने पहले आपके बेसिक चीजें कंसेप्ट समझा पनिशमेंट्स का कि वो कैसे कवर करा जाएगा। अब हम इसकी पनिशमेंट्स पढ़ेंगे कि कोर्ट आपका आईपीसी, ठीक है, इंडियन पीनल कोड आपका क्या-क्या पनिशमेंट्स दे रहा है इन Abetment under these sections. Abetment of offense punishable with death or imprisonment for life if offense not committed. अभी हम यहाँ से देखो आप, if offense not committed in consequences of abetment. अब आपने कोई ऑफेंस कराना था बट वो हुआ नहीं, बेसिकली ये उस ऑफेंस की बात कर रहा है जो ऑफेंस आपका पनिशेबल है विद डेथ या इम्प्रिजनमेंट ऑफ फॉर लाइफ, और इसको हम क्या कहते हैं, हीनियस क्राइम। आपका जब कोई हीनियस क्राइम है उसी की ही पनिशमेंट जो है आपकी डेथ पेनल्टी या लाइफ इम्प्रिजनमेंट है आईपीसी में। तो कह रहे हैं अगर आपने ऐसे ऑफेंस की अबेटमेंट करी है बट वो आपका ऑफेंस जो वो बंदे को जिसको आपने बोला था करने के लिए वो आधा हो गया, मतलब कंप्लीट नहीं हुआ है, it is not been committed, तो फिर आपको अबेटमेंट, अबेटमेंट की कितनी पनिशमेंट मिलेगी, सिर्फ सात साल की पनिशमेंट मिलेगी और फाइन मिल सकता है। But if act causing harm be done in the consequences, but आपने कुछ ऐसा उसके दौरान हार्म कर दिया, चाहे एक्ट आपका कंप्लीट नहीं हुआ बट हार्म हो गया, तब आपको 14 इयर्स ऑफ इम्प्रिजनमेंट और फाइन मिलेगा। ठीक है, अगर देखो आपको समझो 115 जो आपका सेक्शन है उसमें हम उसकी बात कर रहे हैं वो हीनियस क्राइम की जो आपका कमिट नहीं हुआ है, और हीनियस क्राइम की पनिशमेंट क्या है, लाइफ इम्प्रिजनमेंट या डेथ पेनल्टी। अगर वो कंप्लीट नहीं हुआ है ऑफेंस तो आपको क्या है, सात साल की सजा मिलेगी। बट हाँ उसमें कुछ ऐसा हार्म या कुछ इंजरीज हो गई हैं तो उस केस में आपको 14 years of imprisonment plus fine मिलेगा, right. Next, abetment of offence punishable with imprisonment. अब देखो हमने ये देखना है कि आपकी इम्प्रिजनमेंट की पनिशमेंट है सिंपल, तो इसमें क्या ऑफेंस और कमिट नहीं हुआ है तो क्या पनिशमेंट मिलेगी। Offence not committed in consequence of abetment, one fourth of the longest term of punishment provided for the offence, fine or both. अब देखो चार साल की सजा थी, वन फोर्थ बोले तो आपको वन साल की सजा मिलेगी, ठीक है। दो साल की थी तो छह महीने की, तो one fourth of the longest term जितनी होगी उसकी, उस अकॉर्डिंग आपको पनिशमेंट दे दी जाएगी जब ऑफेंस नहीं कमिट हुआ है। If abettor be a public servant, अब देखो वेरी इंपॉर्टेंट, इस पे आपका क्वेश्चन आ जाता है। अगर पब्लिक सर्वेंट है और उसकी ड्यूटी थी वो एक्ट को प्रिवेंट करने की और वो भी इन्वॉल्व हो गया, तो उसमें उसको half of the longest term of punishment मिलेगी। मैं यहाँ नॉर्मल बंदे को मान लो एग्जाम्पल है आपका फोर इयर्स थी उसमें इम्प्रिजनमेंट मैक्सिमम, तो नॉर्मल पर्सन को वन ईयर की मिलेगी और पब्लिक सर्वेंट को टू ईयर की। अगर दो साल थे इसको तो सिक्स मंथ्स की, इसको वन ईयर की।
ठीक है, बिकॉज क्यों? बिकॉज पब्लिक सर्वेंट की ड्यूटी होती है, ठीक है, कि वो ऐसा थोड़ा सा नेशन को सर्व करे और ऐसे इलीगल एक्ट्स होने से बचाए। अगर वो खुद ही इन्वॉल्व हो गया तब कोर्ट ने उसकी पनिशमेंट जो है ज्यादा रखी हुई है। एग्जाम्पल ले लो आप, ए ने बी को, बी पब्लिक ऑफिसर है, उसको इंस्टिगेट करा रॉबरी करने के लिए और उसने कर दी, तो ये वाला केस है उसमें। Okay, now 117, abetting commission of offence by the public और बाय मोर देन 10 पर्सन्स। अब यहाँ पे देखो 10 और मोर की बात हुई हुई है, ठीक है। Any person who abets the commission of offence by public generally और by number और class of person exceeding 10 shall be punished with imprisonment for the term which may extend to 3 years or fine. यहाँ पे abetting commission of offense by the public और by more than 10 persons, जब यहाँ पे आपके जब कोई काम क्राइम करने जा रहे हैं, मोर देन 10 पर्सन हैं, तब आपका यहाँ पे 3 इयर्स का लग जाएगा फाइन और बोथ, ठीक है। Any person who abets the commission of offense by the public generally or by number or class of person exceeding 10, means 10 or more is the essential over here. We punish with the imprisonment for the term which may extend to 3 years or fine or both. Now, next. अब हम चलते हैं पनिशमेंट फॉर कंसीलिंग डिजाइन और प्लान्स टू कमिट ऑफेंस। अब देखो यहाँ पे वर्ड आ गया कंसीलिंग डिजाइन। कंसीलिंग डिजाइन क्या होता है? जब आप कुछ बात की कंसीलमेंट छुपा लेते हो कोई बात, ठीक है, तो इसमें अब जब कोई आप फॉल्स रिप्रेजेंटेशन कर देते हो टू फैसिलिटेट द क्राइम, क्यों करते हो? टू फैसिलिटेट द ऑफेंस या क्राइम। अब इसमें क्या कहते हैं, प्रोविजंस हैं इन सेक्शंस में जो कंसीलिंग डिजाइंस की बात करते हैं, ठीक है, of concealing the design voluntarily. इसमें वॉलंटरीली मतलब आपको पता है जानबूझ के वॉलंटरीली आपने जब ये काम कर दिया, voluntarily by any act और illegal omission which lead to the commission of, of an offense be punishable under these sections. अब यहाँ पे कंसीलमेंट डिजाइंस तो लिखा है, इन्होंने बेसिकली सारे पॉइंटर्स आपके कवर करे हैं, मिसरिप्रेजेंटेशन, फॉल्स रिप्रेजेंटेशन, और या कह लो कुछ आप ऐसा काम कर दो जिससे फैसिलिटेशन हो जाती है ऑफेंस की, तो वो पॉइंटर्स इसमें आएँगे आपको। चलो मैं एक एग्जांपल देती हूँ। ए पर्सन था, उसको पता था जो बी है वो सी के घर जा रहा है डेकॉइटी करने, और वो क्या करता है, पुलिस अथॉरिटीज को, मैजिस्ट्रेट को ये बता देता है कि जो बी है वो जब उसे पूछने आते हैं वो तो डी के घर गया है, और वो सारी फोर्स वहाँ पहुँच जाती है और देखती है वहाँ तो कुछ नहीं है, उतनी देर में बी सी के घर चोरी करके फ्री भी हो जाता है। तो इस केस में क्या हुआ, ए ने क्या करा इसमें, ए ने कंसीलमेंट ऑफ फैक्ट्स करी है, इसने मिस रिप्रेजेंटेशन, फॉल्स रिप्रेजेंटेशन करी है, ये बताया है कि बी डी के घर की तरफ गया है, जबकि उसको पता था कि बी सी के घर गया है। तो वॉलंटरीली जब कोई हम करते हैं, क्योंकि यहाँ ए को पता था, ठीक है, तो ये सिचुएशंस में हमने देखना है कि क्या पनिशमेंट होती है। पहला, concealing design to commit offence punishable. अब कुछ ऐसा ऑफेंस आपने कुछ ऐसी बात छुपा के ऐसा ऑफेंस क्रिएट करवा दिया जिसकी पनिशमेंट डेथ पेनल्टी है या इम्प्रिजनमेंट फॉर लाइफ है, तब क्या होगा? If offence committed in consequence of abetment, अगर वो ऑफेंस कमिट हो जाता है अबेटमेंट आपकी जो हुई है उसके चक्कर में, तो आपको सेवन इयर्स की इम्प्रिजनमेंट होगी या फाइन लगेगा। If offence not committed in consequence, अगर मान लो ऑफेंस नहीं हुआ, ठीक है, तो उस केस में फिर भी आपको थ्री इयर्स की इम्प्रिजनमेंट हो जाएगी बिकॉज आपने अबेटमेंट करी, ठीक है। ऑफेंस नहीं हुआ तब भी होगी, ऑफेंस हो गया तो इतनी होगी, क्योंकि जो कमिट हो गया है ऑफेंस वो हीनियस क्राइम है। डेथ और इम्प्रिजनमेंट कब आती है? जब आपका क्राइम हीनियस होता है, right. Now next, sorry, public servant concealing design. अब यहाँ पे देखो आपका पब्लिक सर्वेंट आ गया, अब उसने कोई कंसीलमेंट करी है और to commit offence which it is his duty to be present. अब देख लो वही रॉबरी वाला आप एग्जांपल ले लो, ए पुलिस ऑफिसर को पता था कि जो बी है वो सी के घर गया है चोरी करने, और पुलिस ऑफिसर जानबूझ के ये बात छुपा लेता है, बोल देता है कि बी ने या बोल दो नहीं करी, या कह दो बी तो डी के घर गया है। तो इस केस में पब्लिक सर्वेंट की क्या ड्यूटी थी कि वो इस चीज को या इस ऑफेंस को प्रिवेंट करता, ठीक है, बट उसने उसमें उसके अबेटमेंट थी, उसने कंसीलमेंट ऑफ फैक्ट्स करी, फॉल्स रिप्रेजेंटेशन दी और वो क्राइम को फैसिलिटेट करा। तो इस चक्कर में उसको कैसे पनिशमेंट मिलेगी? If offence committed in consequence of abetment, अगर मान लो ऑफेंस कमिट हो गया तो उसको half of the longest term punishment मिलेगी, इतनी ज्यादा। इफ ऑफेंस नॉट कमिटेड, अगर ऑफेंस नहीं हुआ है तो वन फोर्थ लग जाएगी। If offence committed which is punishable with death और इम्प्रिजनमेंट, तब उसको टेन इयर्स ऑफ इम्प्रिजनमेंट मिलेगी। और आम पर्सन को कितनी थी, हमने लास्ट स्लाइड में भी पढ़ा है, सेवन इयर्स, और इसको टेन इयर्स, और अगर दूसरा ऑफेंस हो गया तो हाफ, अगर नहीं हुआ तो one fourth, right. Now next 120, concealing design to commit offence punishable with imprisonment. अब यहाँ पे हम उसकी बात करेंगे जहाँ पे आपकी सिंपल इम्प्रिजनमेंट होगी। If offence committed in consequence of abetment, अगर ऑफेंस हो गया है देन वन फोर्थ लगेगी, अगर if offence not committed then one eighth.
ठीक है। अब इसको कैसे, अगर आपकी 4 इयर्स थी लॉन्गेस्ट ऑफेंस हो गया है तो 1 ईयर आपको लग जाएगा। अगर 4 इयर्स था और ऑफेंस नहीं हुआ है तो आपको 6 मंथ्स की जो है लग जाएगी। इजी। Now next, अब हमने इसमें मैंने कुछ दो इंपॉर्टेंट केस लॉज डाले हैं सो that आपको ये कंसेप्ट और भी अच्छे से क्लियर हो जाए। इसमें हम बेसिकली लेटर की बात करेंगे। कहते हैं अगर किसी पर्सन ने लेटर के थ्रू किसी को इंस्टिगेट करा है तब कब हम उसकी अबेटमेंट मानेंगे? कहते हैं हम तब उसकी अबेटमेंट मानेंगे instigation is complete as soon as the contents of letter becomes now to B. जब बी के पास लेटर पहुँच जाती है, अब उसकी लेटर हो गई है, तब हम मान लेंगे कि इंस्टिगेशन जो है कंप्लीट हो गई है। ठीक है। The other case, it was held that if a person prepares in conjunction with others. अब इसमें बेसिकली फॉल्स डॉक्यूमेंट की प्रिपरेशन की बात करी गई है। कहते हैं जब आप फॉल्स डॉक्यूमेंट प्रिपेयर करते हो तब जो आपकी हेल्प कर देता है, buy the stamp paper for the purpose, such a false document, also ask for information, uh, to be inserted in such false document, he would be guilty for the abetment of forgery. जब आप किसी चीज का फॉल्स डॉक्यूमेंट की प्रिपरेशन कर रहे हो तो जो आपकी हेल्प कर रहा है उसको अबेटर कहा जाएगा, because वो आप एक ऑफेंस कर रहे हो कौन सा, फॉर्जरी का। ठीक है, because these are the acts done to facilitate the commission of the offence. Okay, तो हमने अब देखो दो ऐसी सिचुएशंस अलग-अलग कवर करी है, एक तो लेटर की और जब आप कुछ ऐसा फॉल्स डॉक्यूमेंट प्रिपेयर कराते हो। ठीक है, अब दूसरे पर्सन को पता था other a copy of an intended false document, तब उस केस में the person who is aiding आपको कर रहा है, हेल्प कर रहा है, तो कहेंगे वो बेटर है, राइट। Now conclusion, इसमें देखो आपके एक्चुअली कंक्लूजन मैंने इस बार बड़ा तो डाला है, जो आपके CLAT पेपर में आता है ना, तो ऐसे ही 450 वर्ड्स का पैराग्राफ दे देते हैं वो। ठीक है, आपका जो फर्स्ट पैराग्राफ है इसमें हमने क्या कहा है, abetment is a substantive offence. Yes it is, because इसमें पनिशमेंट भी दी गई है, आपके ऑफेंस को भी बहुत अच्छे से समझाया गया है। उसके बाद when any act is done as a consequence of instigation, आपको पता है पहला पॉइंटर इसके इंग्रेडिएंट यही है, conspiracy aid. The person performing such act is held liable under Indian Penal Code, but the person behind the commission of an act will also be held liable for abetment as the investigation for such commission has been done by that person. तो यहाँ पे ये बात बोली गई है कि जब कोई एक्ट होता है ये सब बातों को लेके, वो जो एक्ट कर रहा है वो तो पनिशेबल है ही है, बट जो उसकी अबेटमेंट कर रहा है even that person will be held liable under the abetment, right. अब देयरफॉर देखो, अब आप इस बात को समझो, अब आपके अबेटमेंट क्यों है, अबेटमेंट में क्या होता है, एक पर्सन दूसरे बंदे को उकसाता है क्राइम करने के लिए, या कोई कॉन्स्पिरेसी करते हैं, या कोई हेल्प दे देता है, तो इसमें हमारा नेचुरल जस्टिस का कंसेप्ट लग जाता है। ठीक है, आईपीसी कहती है कि हम उसको भी क्यों बचाएँ जिसने इंस्टिगेट करा।
जिसने क्राइम करा वो तो पनिशेबल है ही है, उसने क्रिमिनल रॉन्ग करा है, बट जिसने करवाया है वो भी पनिशेबल है, because it enhances the principle of natural justice in legal system. ठीक है, कहते हैं as explained above there are four stages of crime. Four stages आपकी कौन सी हैं? Actus reus, mens rea, preparation and commission. तो जो आपका देखो अबेटमेंट है वो इनिशियल स्टेज पे ही लग जाता है। मेंस रिया, बिकॉज अबेटमेंट में mens rea is what abettor has, act वो किसी और से करवाता है, right. So abetment may take place at initial level of planning and punishable with that of imprisonment or fine or both as may be expressed in the provision. Provisions हमने इसकी देख ली है, हमने इसकी पनिशमेंट्स भी आज कर ली हैं। आपके सेक्शन 109 से लेके 120 तक इसकी पनिशमेंट्स थी, 107 में आपके अबेटमेंट समझाया गया था, 108 में अबेटर समझाया था। So that's all in today's lecture. Thank you so very much.